नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरे यूटूब चैनल में तो आज मैं आपको संडारेक्ट का सेटप बॉक्स कैसे रिस्टोर करना है या रिसेट करना है उसी के बारे में मैं आपको एक वीडियो में इन्फरमेशन देने वाला हूँ तो यह देख सकते हैं कि यह संडा आने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं आपको हैल्प इन्फरमेशन और फैक्टरी रिसेट यहां पर दो आपको तो आपको यहां पर इंटर पिन का उप्सन मागता है तो यहां पर आपको फोर टाइम जिरो जिरो प्रेस कर देना है तो यहां पर एक बार आपसे कन्फर प्रेस करते हैं तो ये लोडिंग लेने स्टार्ट हो जाता है तो लोडिंग लेने स्टार्ट होने के बाद यहां पर देख सकते हैं कि बॉक्स जो होगा वो आपका बंध होगा बंध होने के बाद फिर आपके चैनल स्केन करना चालू करेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पे strength quality सब कुछ perfect होना चाहिए तब जाके आपका जो channel होगा वो वापस से renew होगा या channel नए आएंगे तो इस तरह से आप अपने box को reset कर सकते हैं आप जो quality है signal की वो 67% है जो की ठीक था quality है तो यह देख सकते हैं आप जो channel है वो channel scan हो चुका है तो channel scan होने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं कि channel आगया है तो यह देख सकते हैं यहां पे जो आपके channels हैं वो चालू हो चुके हैं उसके अलावा आपको यहां पे जो channels आए हैं वो आपके 999 total channels जो हैं वो आए हैं बॉक्स को रिसेट करने के बाद तो यहां पर जो चैनल लिस्ट भी आप देख सकते हैं यहां पर आपको कुछ ऐसे चैनल मिल जाते हैं जिसमें आपको तमिल, तेलगू, मलयालाम, कन्नाड, हिंदी, हर चीज की कैटेगरी के हिसाब से आपको चैनल भी मिलते हैं तो यहां पर यह देख सकते हैं कुछ इस संडायरेक्ट की चैनल लिस्ट है, वह यहां पर ह्च़ डी चैनल भी मिल जाते हैं, और इसके अलाव़ यह देख सकते हैं लाश्ट त्र runners चेनल नम्बर हो ल chloride q तो इस तरह से आप अपने सेट आप बॉक्स को पूरी तरह से रिसेट कर सकते हैं अगर आपके बॉक्स में हैंगिंग की वफरिंग की या फिर स्लो स्पीड की प्रॉब्लम आ रही है और आप इसको फेस कर रहे हैं तो आप अपने बॉक्स को रिसेट कर सकते हैं तो रिसेट क ये चैनल, नॉर्मल चैनल, सब कुछे हैं, आपको काटेगरी वाइस मिल जाता है,